दोस्तों स्वाम अलेकुम दोस्तों मैं रेडियो क्या हूँ और अभी सुबा के साड़े आर्बजे हैं तो आफिस की चेल पे बैठा हूँ और बस आज से टरड़े हैं तो थोड़ी देर काम करेंगे और फिर आज चलेंगे बदी कल संडी है तो चुटी है तो आज का कानास्टार करते हैं मैं आफिस के काम तो आपको ज़्दतर नहीं दिखा सकता लेकिन जहाँजा हम फील में जाएंगे तो यकिनन वो चीजें आपको दिखाता रहूँगा तो आज देखते हैं कहा चलते हैं कहा प्लान है और फ़ेदराज को होगी यह सारे फाइल पड़े हुए यह फाइल चेक करने हैं और आड़ेट की प्रिपरिशन करनी है यह फाइल हमने निकाल के रखे हुए हैं इनके आड़ेट होगी चेक करेंगे तो इनको चेक करते हैं देखते हैं दोस्तों हम बदीन के लिए निकल आए हैं तो सबसे पहले पेट्रोल बंप पे आए हैं और पेट्रोल भराएंगे फिर आगे निकलेंगे तो हमने पेट्रोल भरवाया है अभी निकल रहे हैं बदीन की तरफ दोस्तों ये चूर जमाली से सुजावल की तरफ का रोड है और फिर सुजावल से हम निकलेंगे बदीन की तरफ तो हम निकले हैं चूर से और ये तो लिंक रोडी है इसी को उपर चलेंगे फिर चलेंगे सुजावल और सुजावल से हम निकलेंगे बदीन की तरफ तो चलिए हमारे साथ सुजावल तक फिर बदीन तक दोस्तों ये देखें क्राब की वज़ा से हर्याली हर्याली आपको नदर आएगी यहां पर और क्योंके राइस क्राब है तो ये जब भी होता है तो पूरे एर्या में हर्याली सी आजाती है ग्रीन री सी आजाती है और फिर पूरी जो जमीन है वो इतना मज़ा देती है क्योंके एक तो ग्रीन ही ग्रीन होती है और उपर से इसकी जो खुश्बू आती रहती है हवाओं में उसमें बहुत मज़ा होता है और बहुत इंज्वाइ करते हैं हम को अल झाल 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 झाले को रिस्ट रहां एक से घ्ड दोस्टर सब्स्टर लूप टूस्ट खर टूस्टर भी जोस्ट दोस्तों मेरे सोलो ट्रावल पे ज्यादा तर ब्लाग होते हैं तो आप देखेंगे मैं ज्यादा तर आपको ट्रावलिंग के यी वीडियोज दिखाता रहता हूँ क्योंकि मैं सफर भी काफी करता रहता हूँ कभी यहीं फील एरिया में भी करता रहता हूँ मेरा जो काम है वो मुख्तलिफ विलेज़ में होता है तो मैं जाता हूँ तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर सिंद के अंदर जो रूरल एरियाज में विलेज है उनकी विलेज की लाइफ है जो उन लोगों की लाइफ है वो मैं आपके साथ शेयर करता रहूँ तो यहां पे मुख्तलिफ क्राफ्स भी होते रहते हैं और जुलाया का सेप्टुमबर के दोरान यहां पे ज्यादा तर जो है राइस क्राफ होती है और यह मेजर क्राफ ही है यहां की तो उस वज़ा से आपको हर जगह पर यही नदर आएगी उसके अलावा मुक्तलिफ जो विलेज्ज हैं गाओं हैं गराने हैं या लोगों की जो लाइफ है वो ही आपको नदर आती रहेगी तो मैं इन वीडियो में आपको ट्रैवलिंग तो दिखाता ही रहूंगा उसके साथ साथ विलेज्ज लाइफ भी दिखाता रहूंगा दोस्तो मैं रोड पे हूँ पारिश बड़ी तेज हुई है आप देख रहे हैं रोड पे पानी खड़ा हुआ है और साइडों पे बहुत सारा पानी खड़ा हुआ है तो मौसम बड़ा मस्त हो गया है तो मैं बीच रास्ते में थोड़ी देर के लिए रुका हूँ क्योंकि अभी भी हलकी हलकी सी बारिश हो रही है तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी यहां पे एक वीडियो ले लेते हैं फिर आगे चगते हैं यह आप देख रहे हैं जाड़ियां आ रही हैं पानी में मैं हूँ बाइक पे और बाइक मेरी यह पीछे खड़ी हुई है तो बस बारिश की मौसम का मज़ा लेते हुए लकी अलकी सी बारिश में निकलते हैं और चल रहे हैं बदीन की तरह अभी मैं सुजाबल और बदीन के रोड़ पे हूँ दोस्तों ये डरने के बात नहीं है ये कोई बारिश का पानी नहीं है ये फिश तालाब हैं उनका पानी है दोनों तरफ ये फिश तालाब बने हुए है तो उसकी वज़ाए से इन्होंने पानी छोड़ा हुआ है वैसे इतनी भी ज्यादा बारिश नहीं पड़ी है बारिश में बाइक ड्राइविंग करते हुए बड़ा इंज्वाय कर रहा था क्योंकि एक तो हलकी सी बारिश हो रही थी और उपर से ठंडी ठंडी हवाएं लग रही थी तो इतना इंज्वाय कर रहा था कि क्या बताओं बस रोड़ पर पानी था मौसम जो है आप देख रहे हैं सुरज तो ब्रकुर भी नहीं है और बारिश हलकी हलकी सी चल रही है हाँ उसकी कुछ बूने थोड़ी लग रही है लेकिन फिर भी इंज्वाय करते हुए हम चल रहे है सुरोडबाय कि कुछ बा 선ें कुछ उसे ले चिरग रहे रहे रही है इंज्वाय कर दो एब देखर दोस्तों ये सामने आपको जो बिल्डिंग नदर आ रही है ये दीवान शुकर मिल के साथ है और ये हास्पीटल है दीवान शुकर मिल वालों की और यहां पर ज्यादा तर जो लीवर के पिशन होते हैं उनकी ट्रीटमेंट होती है और ये दीवान प्लांट है जहां पे गाड़ियां बनाई जाती है और इस तरफ जो है ये दीवान शुकर मिल का मेंगेट है और फिर दीवान शुकर मिल है ये जो है मोटर वेक फैक्टरी जो है मोटर गाड़ियों की जो फैक्टरी है उसका मेन गेट था और यहां पे यह बहुत बड़ा प्लांट है एक तरफ गाड़ियों का प्लांट है यानि नई गाड़ियां बनती है मार्कीट में सेल होती है और दूसरी तरफ शुगर से जो भी चीज़ें लिंक करती है उसमें खुद शुगर आजाती है जूस वगरा चाकलेट वगरा जो इस तरह की चीज़े हैं वो सारी यहां पे होती है दोस्तो यह हम बदीन के करीब ही है और यह राइस का क्राप है जो आपको नदर आ रहा होगा आप देख सकते हैं बड़ा यहां मेजर कराप है यहां का तो उस वज़ जासे यह बहुती दबदस किसम का कराप आपको नदर आ रहा होगा दोस्तो यहां दूर दूर तक आपको बस यही कराप नदर आएगा आप देखेंगे बस यही है यहां क्योंके यह बदीन का कहें बदीन ठटा बतलब यह के सिंद का जो निचला हिसा है बलके सिंद का जो सारा हिसा है इस सीजन में यह राइश कराप ही होता है यह बदीन ठूकराची हाइवे है यह उसी का रोड है मैंने पिछले भी काफी सारे बलक्स में यह रोड शेयर किया है हमारा रूट यही है तो मैंने सोचा चले यही आपको दिखाता चलो और यह देखें रोड के दोनु साइड पे यह भी राइस का कराप है दूर दूर तर दूस्तों यह राइस कराप ही है मैंने बहुत मरत बारे बीड किया है लेकिन यहाँ पर मैं दिखाने चाहता हूँ कि यहाँ पर रूर अलियाग में ऐसे बीड से रास्ते बनाए जाते हैं जहां से कोई गाड़ी गुजारी जाती है यह लोग अपने कराप को मारकिन वगरा ले जाते हैं तो इस तरह से कई सारे कच्चे रास्ते बने होते हैं और कई सारे ऐसे रास्ते भी हैं जो ये विलेज में भी जाते हैं यानि जो गाओं होते हैं रूर अलेड़ा में उनके लिए भी ऐसे ही रास्ते होते हैं दोस्तों मैं बदीन पहुच गया हूँ और ये जो आप संसिट देख रहे हैं ये मेरे घर के बिल्कुल सामने संसिट हो रहा है तो मैं अपने घर के गेट पे खड़ा होकर इसको रिकार्ड कर रहा था क्योंकि ये बड़ाई खूसुरत संसिट लग रहा था तो मैंने सोचा आपको थोड़ा दिखा दूं और इसको थोड़ा मैंने जूम किया है तो इसको देखके बड़ा मज़ा आया और बड़ा इंज्वाय किया तो दोस्तो आज का Vlog यहीं पे खतम करते हैं अमीद है आपको ये विलाग पसंद आया होगा तो जल्द मिलेंगे एक और नए विलाग में तब तक के लिए अलाँ आफिस